मैं क्लियर कर दूं कि अभी शुरुआत हम करेंगे साम्य संतुलन के नियम से। तो यहां पर यहां पर जो टॉपिक आज हम देखने वाले हैं वो है साम्य संतुलन का नियम, जिसके अंदर हम साम्य स्थिरांक के बारे में पढ़ेंगे। तो आखिर साम्य संतुलन का नियम क्या होता है, एकदम ध्यान से समझिएगा। इसको समझने के लिए एक सिंपल सा डेरिवेशन है जो आपको समझना है बेटा। मान लीजिए कि मेरे पास एक रिएक्शन है, ये देखो, जिसमें ए और बी आपस में क्रिया करके सी और डी में बदल रहा है। आपको पिछले क्लास में मैं ये बता चुका हूं कि किसी भी क्रिया का जो दर होता है, स्पीड स्पीड वो किस पे निर्भर करता है, सांद्रता पे निर्भर करता है। क्या आपको याद है बेटा, हमने पिछले क्लास में ये पढ़ा है। ठीक, जब भी कोई क्रिया या अभिक्रिया चल रहा होता है तो उसका जो दर होगा, उसका जो स्पीड होगा, वो सांद्रता पर निर्भर करता है। यानी कि हम अभिकारक का जितना ज्यादा सांद्रता लेंगे, रिएक्शन का स्पीड उतना ही ज्यादा होगा। रिएक्शन का जो स्पीड है वो उतना ही ज्यादा होता है। तो <clears throat> अब देखिए, ये जो रिएक्शन है ये रिवर्सिबल रिएक्शन है, और पिछले क्लास में हम इस बारे में बात कर चुके हैं, पिछले क्लास में हम इस बारे में बात कर चुके हैं कि साम्य अवस्था क्या होता है। मान लीजिए रिएक्शन आगे चल रहा है, आगे चलते चलते रुक गया, तो हम कहेंगे रिएक्शन कहां पहुंच गया, साम्य अवस्था में। मान लीजिए ये रिएक्शन पीछे की तरफ चल रहा है और चलते चलते रुक गया, तो हम कहेंगे रिएक्शन कहां पहुंच गया, साम्य अवस्था में। तो साम्य अवस्था किसी भी दिशा से स्थापित किया जा सकता है, इसके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो अब तुम मुझे एक बात बताओ, <coughs> ये जो क्रिया है, ये रिएक्शन दोनों दिशाओं में चल सकता है, फॉरवर्ड भी और बैकवर्ड भी। तो पहले हम ये समझते हैं कि आगे के तरफ चलने वाले अभिक्रिया का दर किस पर निर्भर करेगा और पीछे की तरफ चलने वाले अभिक्रिया का दर किस पर निर्भर करेगा। तो आप चूंकि पिछला क्लास अटेंड कर चुके हैं, तो बेटा आगे, आगे मतलब फॉरवर्ड, आगे मतलब फॉरवर्ड, तो आगे के तरफ यानी कि फॉरवर्ड, यहां एफ लिख रहा हूं, एफ मतलब फॉरवर्ड यानी आगे की तरफ। तो आगे की तरफ चलने वाले अभिक्रिया का जो दर है वो किस पे निर्भर करेगा, ए और बी के सांद्रता पे, है ना। यानी कि ए और बी का सांद्रता जितना ज्यादा लोगे, आगे के तरफ चलने वाला यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलने वाले क्रिया का जो दर है वो ज्यादा होगा। वहीं पर, वहीं पर हम देखते हैं कि पीछे की तरफ जो रिएक्शन चलता है यानी बैकवर्ड, बैकवर्ड पीछे की तरफ चलने वाला रिएक्शन किस पर निर्भर करेगा। तो बेटा अगर हम दर देखें बैकवर्ड डायरेक्शन का, <clears throat> यानी कि पीछे की तरफ चलने वाले अभिक्रिया का दर किस पर निर्भर करेगा, तो यह निर्भर करेगा सी और डी के सांद्रता पर, करेक्ट। तो ये सिंपल सा एकदम लॉजिक है। रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में कितनी तेजी से जाएगा वो ए और बी के सांद्रता पर निर्भर करेगा, और रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में कितनी तेजी से जाएगा वो सी और डी के सांद्रता पर निर्भर करेगा। अच्छा जी, अब आपको ये तो पता ही है बेटा कि जब हम ये समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं, जब हम ये समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो यहां पर एक स्थिरांक देते हैं। तो मैंने यहां पर एक स्थिरांक दे दिया। मैंने कहा कि जब हम ये समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो हम वहां पर एक स्थिरांक देते हैं। तो यहां पर मैंने एक स्थिरांक दे दिया, मैंने यहां पर एक स्थिरांक दे दिया, क्या दे दिया बेटा? के, के स्थिरांक दे दिया। याद रखिएगा ये आगे के तरफ चलने वाले क्रिया के लिए है और ये पीछे की तरफ चलने वाले क्रिया के लिए है। अच्छा जी, के क्या है? दर स्थिरांक। के क्या है? दर स्थिरांक। दोनों ही दर स्थिरांक है। तो पहचानने के लिए हम यहां एफ लगा देते हैं, यानी कि फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलने वाले क्रिया का दर स्थिरांक, और यहां बी लगा देते हैं, इसका मतलब पीछे की तरफ चलने वाले क्रिया का दर स्थिरांक। अच्छा, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं और इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं। अब तुम मुझे बताओ, हम पिछले चैप्टर में, माफ कीजिए पिछले क्लास में ये पढ़ चुके हैं, पिछले क्लास में हम ये पढ़ चुके हैं कि साम्य अवस्था उस अवस्था को बोलते हैं, साम्य अवस्था उस अवस्था को बोला जाता है जिसमें, जिसमें सामने की तरफ चलने वाले क्रिया का दर और पीछे की तरफ चलने वाले क्रिया का दर सेम होता है। यानी फॉरवर्ड स्पीड और बैकवर्ड स्पीड जब सेम हो जाए तो हम बोलते हैं रिएक्शन कहां पहुंच गया, इक्विलिब्रियम पे। तो हमें याद है कि साम्य अवस्था में, साम्य अवस्था में हमें पता है कि साम्य अवस्था में, अवस्था में हमने पहले से ये पढ़ा हुआ है, हमने पहले से ये पढ़ा हुआ है कि आगे के तरफ चलने वाले क्रिया का दर, ध्यान दीजिएगा, आगे की तरफ चलने वाले क्रिया का दर, आगे मतलब फॉरवर्ड, और पीछे की तरफ चलने वाला क्रिया का दर यानी कि बैकवर्ड, दोनों क्या रहता है बेटा, इक्वल रहता है। हम ये पहले ही पढ़ चुके हैं, हम ये पहले ही पढ़ चुके हैं कि साम्य अवस्था में फॉरवर्ड डायरेक्शन का स्पीड और बैकवर्ड डायरेक्शन का स्पीड दोनों सेम होता है। तो बेटा तुम बताओ, तुम बताओ अगर, अगर यहां पर फॉरवर्ड और बैकवर्ड का दर सेम हो जाए, अगर फॉरवर्ड और बैकवर्ड का दर सेम हो जाए तो ये और ये भी सेम हो जाएगा, है ना, है ना। तो इक्वेशन वन और टू से मैं क्या इक्वेशन बना सकता हूं बेटा? तो फिर इसका मतलब यह हुआ कि के एफ, के एफ ए और बी किसके इक्वल हो गया बेटा, के बी सी और डी के बराबर हो गया। मैंने क्या किया, मुझे याद आया कि साम्य अवस्था में आगे की तरफ चलने वाले क्रिया का दर और पीछे की तरफ चलने वाले क्रिया का दर अगर समान है तो यह भी समान हो जाएगा। अच्छा जी, यहां से अगर मैं के वाले टर्म को एक तरफ लिख दूं, अगर मैं के वाले टर्म को एक तरफ लिख दूं के एफ और के बी, तो मेरा इक्वेशन कैसा हो जाएगा बेटा, सी डी ए और बी। देखो अब ये इक्वेशन जो है वो कुछ इस प्रकार का हो जाएगा, ये देखो ऐसा। अच्छा, अब हुआ क्या, अब हुआ ये कि यहां पर के एफ और के बी दोनों स्थिरांक है, के एफ और के बी दोनों स्थिरांक है, और कभी भी एक ही, एक ही समीकरण में दो स्थिरांक नहीं होते, कभी भी एक ही समीकरण में दो स्थिरांक नहीं होते। तो इन दोनों को हटा के हम एक नया स्थिरांक देंगे, इन दोनों को हटा के हम एक नया स्थिरांक देंगे बेटा कैपिटल के, कैपिटल के। हमने यहां पर एक नया स्थिरांक दे दिया, ये बड़ा के है, ये बड़ा के है, और इस बड़े के को, इस बड़े के को ही साम्य स्थिरांक कहा जाता है। कोई पूछेगा आपसे साम्य स्थिरांक क्या होता है, तो कह देना कि यहां पर, यहां पर जो बड़ा के आप देख पा रहे हैं, इसी बड़े के को साम्य स्थिरांक बोलते हैं। और कोई आपसे पूछता है साम्य स्थिरांक क्या होता है, तो तुम कह देना सी और डी। सी और डी क्या है बेटा, उत्पाद है, और ये क्या है, अभिकारक है। तो तुम कहना उत्पाद के सांद्रता और अभिकारक के सांद्रता का जो अनुपात होता है उसी को हम साम्य स्थिरांक कहते हैं। कोई आपसे पूछेगा साम्य स्थिरांक क्या है, तो तुम कह देना कि उत्पाद का और अभिकारक का जो सांद्रता है, जो सांद्रता है उसका जो अनुपात होता है उसी को हम साम्य स्थिरांक कहते हैं। चलिए इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर कहानी को और आगे बढ़ाता हूं मैं। Good morning, good morning Kalyani ji, Pushpanjali, Rajat Kumar, good morning बेटा। चलिए इसके स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। Ravi Kumar ji good morning, Shahid Babu. चलिए तो अब, अब हमने ये तो जान लिया कि साम्य स्थिरांक क्या होता है, लेकिन अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जो साम्य स्थिरांक होता है इसको और किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, जरा ध्यान से देखिएगा। आपने यहां पर क्या किया, आपने यहां पर एक रिएक्शन लिया, जैसे ये देखो ए प्लस बी जो सी और डी में बदल रहा है, और आप यहां पर साम्य स्थिरांक निकाल रहे हैं। आपने साम्य स्थिरांक कैसे निकाला बेटा, यहां देखो, यहां पर क्या लिखा आपने, यहां पर आपने लिखा सी डी, यहां पर आपने क्या लिखा ए, और यहां पर क्या लिखा बी। अब तुम मुझे बताओ, हम पिछले क्लास में पहले ही पढ़ चुके हैं, मान लो यहां सामने में टू लिखा होता या यहां पर सामने में सपोज यहां पर थ्री लिख दूं, थ्री, तो आपको पता नहीं क्या होता है बेटा, किसी भी अणु के सामने जो भी वैल्यू होता है वो सांद्रता के ऊपर चला जाता है, यानी, यानी कि सी के ऊपर में थ्री लिख देंगे, ए के ऊपर में टू लिख देंगे। मुझे लगता है आप सबको याद होगा कि किसी भी अभिक्रिया में, किसी भी अभिक्रिया में किसी अणु के सामने जो भी वैल्यू होता है वो सांद्रता के ऊपर चला जाता है। मैं आपको ना एक विशिष्ट एग्जांपल दिखाता हूं बेटा, जैसे ये एग्जांपल देखो, ये एग्जांपल देखो, N2 plus three H two gives two N H three. अब कोई आपसे कहेगा चलो इस अभिक्रिया का साम्य स्थिरांक निकालो, कैसे निकालोगे जल्दी बताओ। ऊपर क्या जाएगा, एन एच थ्री, सामने टू लिखा है तो पावर में टू आ जाएगा, यहां पर क्या आएगा बेटा एन टू, यहां पर क्या आएगा एच टू, और सामने थ्री लिखा है तो पावर में थ्री आ जाएगा। तो बस इतना याद रखना है, बस इतना याद रखना है कि साम्य स्थिरांक निकालते वक्त, साम्य स्थिरांक निकालते वक्त जो उत्पाद होता है वो ऊपर आता है, वो ऊपर आता है, और जो अभिकारक होते हैं वो नीचे आते हैं, और इन्हीं के अनुपात को हम साम्य स्थिरांक कहते हैं। चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर और कहानी को मैं आगे बढ़ाता हूं। ठीक है, अब, अब इस साम्य स्थिरांक के बारे में चलिए और भी कुछ बातें हम समझ लेते हैं। अब ये जो साम्य स्थिरांक मैंने यहां पर निकाला है, अब इसी को दो अलग-अलग तरीकों से दर्शाया जाता है। साम्य स्थिरांक को हम लिखते के हैं, साम्य स्थिरांक को हम लोग के लिखते हैं, पर इस के को दो तरीकों से हम व्यक्त करते हैं। कैसे, जरा ध्यान से देखिएगा। मान लो बेटा कि मेरे पास एक अभिक्रिया है, मान लीजिए मेरे पास एक अभिक्रिया है जिसमें ए, बी, सी और डी में बदल रहा है, और कुछ देर के लिए चलो मान लेते हैं सामने में कोई कोफिशिएंट रख देते हैं बेटा, यहां सामने में कोई कोफिशिएंट रख देते हैं। अब मैं कहूंगा चलो इसके लिए साम्य स्थिरांक निकालो, तो आप साम्य स्थिरांक कैसे निकालोगे? आप लिखोगे, आप लिखोगे के ऊपर किसका सांद्रता जाएगा, सी का, डी का, नीचे किसका आएगा, ए, और किसका, बी का। अब आपको तो पता ही है कि अगर सामने थ्री लिखा है तो यह थ्री हो जाएगा, ए के सामने टू लिखा है तो यहां टू हो जाएगा। लेकिन अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, अब आपको यह तो पता ही है कि इस ब्रैकेट का मतलब, ये जो ब्रैकेट, ये जो कोष्टक मैं बनाता हूं बेटा, इस कोष्टक का मतलब क्या होता है? इस कोष्टक का मतलब होता है सांद्रता, इस कोष्टक का मतलब होता है सांद्रता। तो अगर प्रश्न में, प्रश्न में ए बी सी डी सबका अगर सांद्रता दिया रहेगा, अगर प्रश्न में सबका सांद्रता दिया रहेगा, सांद्रता, उस समय जो साम्य स्थिरांक निकालते हैं उसे हम, उसे हम केसी लिखते हैं बेटा, केसी। तो केसी का मतलब होता है, केसी का मतलब होता है साम्य स्थिरांक जब सांद्रता दिया होता है। तो ध्यान देंगे यहां पर ये क्या है, ये है साम्य स्थिरांक, यह है साम्य स्थिरांक जब सांद्रता दिया हो। जब प्रश्न में, जब प्रश्न में सारे मॉलिक्यूल्स के सांद्रता का मान दिया रहेगा तब आप के को केसी लिखेंगे। अच्छा, इसी को ऐसे भी लिखते हैं बेटा, इसी अभिक्रिया को आप ऐसे भी लिख सकते हैं। मान लो तुमको ब्रैकेट बनाने का मन नहीं कर रहा है, मान लो तुमको ब्रैकेट बनाने का मन नहीं कर रहा है, तो आप क्या करेंगे, ब्रैकेट के स्थान पे सी भी लिख सकते हैं। आप ब्रैकेट ना बना के आप सी भी लिख सकते हैं। बस करना क्या होगा, ये देखो सी डी ए और बी, इसको ऐसे लिखेंगे और सामने में डी के सामने क्या लिखा है, थ्री लिखा है, तो यहां पावर में थ्री लिख देंगे। ए के सामने क्या लिखा है, टू लिखा है, तो यहां सामने में पावर में टू लिख देंगे। तो बस मैं ये बता रहा हूं, मैं आपको ये बता रहा हूं कि केसी को, केसी को दर्शाने के दो तरीके हैं, या तो आप ऐसे लिखो या तो आप ऐसे लिखो। किसी किसी प्रश्न में इस तरह से केसी लिखा हुआ आता है और किसी किसी प्रश्न में केसी ऐसा लिखा हुआ आता है। परेशान नहीं होंगे, दोनों एक ही है, बस फर्क क्या है, ब्रैकेट। अगर आप ब्रैकेट बनाओगे और ब्रैकेट नहीं बनाना है तो ब्रैकेट ना बनाओ तो फिर आपको सी लिखना पड़ेगा, बस इतनी सी फर्क है, पर ज्यादा अच्छा है। ये सबसे आसान होता है, ये सबसे आसान होता है, ध्यान दीजिएगा, ये सबसे आसान होता है। तो या तो आप, या तो आप ब्रैकेट बना के केसी को दर्शाइए या फिर कैपिटल सी लिख के केसी को दर्शाएंगे। प्लीज कॉपी कीजिए इसको या स्क्रीनशॉट लीजिए। इस प्रकार केसी को दर्शाते हैं। तो केसी कब निकलता है बेटा, जब सांद्रता का मान दिया होता है, जब सांद्रता का मान दिया होगा तब। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब यहां मैंने बोला कि जब, जब प्रश्न में सारे मॉलिक्यूल्स का सांद्रता दिया रहेगा तब आप इस प्रकार से लिखेंगे। लेकिन अब यहां देखिएगा, लेकिन अगर, लेकिन अगर मान लीजिए कि आपके सामने कोई अभिक्रिया है, आपके सामने कोई अभिक्रिया है, कुछ देर के लिए यहां सामने टू लिख देते हैं, यहां सामने में थ्री लिख देते हैं, सपोज सामने में टू और सामने में थ्री, तो क्या समझे। अब, अब मैं इस बार फिर से आपके सामने के लिखने जा रहा हूं, पर इस बार हुआ ये कि इस बार इस के को मैं केपी लिखूंगा बेटा, केपी। अब केपी का मतलब क्या होता है, केपी भी साम्य स्थिरांक है, केपी भी साम्य स्थिरांक है, ध्यान दीजिएगा, ये भी साम्य स्थिरांक है, यह भी साम्य स्थिरांक है जब जब दाब दिया होगा। ध्यान देंगे, जब प्रश्न में जब प्रश्न में ए बी सी डी सबका दाब दिया रहेगा, दाब का मान, प्रेशर का वैल्यू, प्रेशर का वैल्यू, तब हम केसी ना लिख के केपी लिखते हैं। और इधर आगे क्या लिखेंगे बेटा, तो इधर आगे लिखेंगे देखो पी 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 पी, इसको मैंने ऐसे लिख दिया, और जो कंपोनेंट्स थे उसको ऐसे लिखेंगे सी डी ए और बी। तो लीजिए, अभी मैंने आपको बताया कि साम्य स्थिरांक को दो तरीकों से दर्शाते हैं। साम्य स्थिरांक को दो तरीकों से दर्शाते हैं, पहला केसी के रूप में, दूसरा केपी के रूप में। बस दोनों में फर्क क्या है बेटा, अगर प्रश्न में अगर प्रश्न में सभी अणुओं का सांद्रता का मान दिया रहेगा तब साम्य स्थिरांक को केसी के रूप में लिखते हैं, और जब भी अभिक्रिया में दिए हुए सभी अणुओं का दाब दिया रहेगा, प्रेशर प्रेशर, तो साम्य स्थिरांक को केपी के रूप में लिखा जाता है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे बेटा। तो साम्य स्थिरांक को ही अलग अलग तरीकों से दर्शाया जाता है, साम्य स्थिरांक को ही अलग अलग तरीकों से दर्शाते हैं, या तो केसी के रूप में या फिर केपी के रूप में, दोनों ही साम्य स्थिरांक है। ओके, चलिए थोड़ा सा व्यवस्थित करके इसको अच्छे से मैं आपके सामने एक बार लिख देता हूं बेटा। यहां देखेंगे, मान लो मेरे पास एक अभिक्रिया है, मान लीजिए मेरे पास एक अभिक्रिया है ए बी सी डी, यहां देखेंगे ओके, और मान लो सामने में कोई कोफिशिएंट है, तो यहां पर टू थ्री ऐसे ना लिख के एक काम करता हूं, यहां पर ए लिख देता हूं, यहां बी लिख देता हूं, यहां सी लिखता हूं, यहां डी लिखता हूं। तो सामने में कोफिशिएंट्स जो है उनको मैंने काल्पनिक रूप से ए बी सी डी लिख दिया। मान लो यहां ए, यहां बी सी डी, बस मैं क्या कर रहा हूं बेटा, यहां जैसे टू लिखा था, यहां थ्री लिखा था, तो टू थ्री ना लिख के ए बी सी डी से दर्शा रहा हूं। तो ऐसे अवस्था में चलिए साम्य स्थिरांक कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, अगर केसी निकाल रहे हैं तो ऊपर जाएगा सी डी ए और बी, जबकि जो कोफिशिएंट्स है वो ऊपर चले जाएंगे सी डी ए बी। अच्छा, केसी में एक फायदा है कि इसको हम एक और तरीके से लिख सकते थे। केसी में एक फायदा है कि इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, क्या, या तो ब्रैकेट बनाओ या फिर सी सी लिख दो, ऐसा भी चलता है, आप सी भी लिख सकते हैं। तो अब बताओ कैसे करूंगा यहां पर मैं, सी डी ए और बी। तो लीजिए केसी को, केसी को दर्शाने के दो तरीके हैं, या तो आप ब्रैकेट बनाओ या तो सी लिखो, या तो ब्रैकेट बनाओ या तो सी लिखो। लेकिन जब केपी को दर्शाना होगा, जब केपी को दर्शाना होगा तो बेटा यहां पर एक ही विकल्प है, क्या हमारे पास ब्रैकेट तो अब नहीं बना सकते, ब्रैकेट नहीं बना सकते क्योंकि ब्रैकेट का मतलब तो सांद्रता होता है और हम यहां पर दाब के आधार पर साम्य अवस्था को हम यहां पर एक्सप्लेन कर रहे थे, यहां पर ब्रैकेट नहीं बना सकते। बस क्या लिख सकते हैं, हमारे पास एक ही विकल्प है पी लिखने का, हमारे पास एक ही विकल्प है पी लिखने का। रही बात सारे कंपोनेंट्स, तो इसको रिप्रेजेंट कर दीजिए। कैसे करोगे बेटा, ये देखो क्या करोगे यहां पर, इसको सी डी ए और बी। तो याद रखना केसी को दर्शाने के दो तरीके हैं, या तो ब्रैकेट बनाओ या तो सी लिखो, पर केपी को दर्शाने का एक ही तरीका होता है, पी ही आप लिख सकते हैं। बस इतना याद रखना कि जब भी एग्जाम में प्रश्न आएगा साम्य स्थिरांक निकालो, जब भी एग्जाम में प्रश्न आएगा साम्य स्थिरांक निकालो, तो बेटा केसी निकालना है कि केपी निकालना है यह आपको पता चलेगा प्रश्न में दिए हुए अणुओं के सांद्रता या दाब के मान से। मैं आपका इसका एग्जाम्पल बताऊंगा, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, स्क्रीनशॉट लेंगे इसका। तो चलो अब मैं आपको इसका एक विशिष्ट एग्जाम्पल, एक स्पेसिफिक एग्जाम्पल दिखाता हूं कैसे आपको इसका प्रश्न जो है एग्जाम में बनाने को आएगा। ध्यान सुनना बेटा, कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। ये देखो मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूं कैसे प्रश्न जो है इसमें पूछा जाएगा। जैसे मान लीजिए किसी ने बोल दिया कि PCl5, PCl3 और Cl2 में बदल रहा है। किसी ने बता दिया कि N2 hydrogen के साथ क्रिया करके एमोनिया बनाता है, और मुझे बताया गया कि इन सब का सांद्रता का मान है 2.4 मोल प्रति लीटर, इसका मानते हैं बेटा 3.6 मोल प्रति लीटर, इसको मानते हैं 4.8 मोल प्रति लीटर। N2 का दाब दिया हुआ है, मान लेते हैं 2 ATM, 6 ATM, 4 ATM। और यहां पर कह रहा है साम्य स्थिरांक का प्रश्न कह रहा है, प्रश्न कह रहा है कि चलिए यहां पर साम्य स्थिरांक का मान ज्ञात करो। यहां पर कह रहा है साम्य स्थिरांक का मान ज्ञात करो। तो अब एग्जाम में क्या लिखा रहेगा, साम्य स्थिरांक ज्ञात करो। तो आपको खुद दिमाग लगाना है, आपको खुद दिमाग लगाना है कि आखिर आपको केसी निकालना है कि केपी निकालना है। और ये पता करना बहुत मुश्किल नहीं है बेटा। कैसे, सिंपल सी बात है, अगर सांद्रता का मान दिया रहेगा बेटा, मोल पर लीटर क्या होता है, मोल पर लीटर क्या होता है? सांद्रता को बोलते हैं। मोल पर लीटर क्या होता है? ये सांद्रता है, ये सांद्रता है, ये सांद्रता का मान है। और एटीएम, एटीएम किसका इकाई है? दाब का। तो ये सब क्या है बेटा? ये सब दाब का मान है। तो सिंपल सा कहानी है, अगर सांद्रता दिया रहेगा तो सांद्रता लेंगे। जल्दी बताओ ऊपर क्या लिखूं मैं? PCl3, Cl2 और नीचे में क्या लिखूंगा बेटा? PCl5। अब चलिए इसका वैल्यू पुटअप कर दें तो केसी कैसे निकालोगे? PCl3 का मान कितना है? 3.6, Cl2 का सांद्रता कितना है? 4.8 और PCl5 का सांद्रता कितना है? 2.4। बस आपको क्या करना है, परीक्षा में आपको सबका सांद्रता दिया रहेगा तो केसी निकलेगा, और अगर सबका दाब दिया रहेगा तो केपी निकलेगा। कैसे निकालोगे, कैसे निकालोगे? तो ये देखो ऊपर किसका दाब जाएगा? NH3 का, ऊपर 2 लिखा है, नीचे किसका दाब आएगा? N2 का, नीचे किसका दाब आएगा? H2 का, और सामने Q है, ये सॉरी क्यूब है पावर में। अच्छा, इस बात को लेकर भ्रमित नहीं होंगे, इस बात को लेकर भ्रमित नहीं होंगे कि सर आपने यहां भी तो कोष्टक बना दिया। बेटा दोनों कोष्टक में फर्क है, यहां पर मैंने स्क्वायर ब्रैकेट बनाया है और यहां पर मैंने कर्व ब्रैकेट बनाया है, तो इसका मतलब सांद्रता होता है, इसका मतलब सांद्रता होता है, और इसका कोई खास मतलब नहीं है, जो आप अभी तक समझते हैं इसका वही मतलब है। क्या बोलूं मैं इसको, तो ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब सांद्रता है और इसका मतलब जब हम वैल्यूज को पुट अप करने के लिए एक ब्रैकेट का उपयोग करते हैं तो ये वो ब्रैकेट है। तो चलिए फिर जल्दी बताओ, PH3 का दाब कितना दिया है बेटा, माफ कीजिए NH3 का दाब कितना दिया है? 4, तो उसका स्क्वायर हो जाएगा। N2 का दाब कितना दिया है बेटा? 2, और H2 का दाब कितना दिया है? 6, उसका क्यूब हो जाएगा। तो अब मैं क्या कहना चाहता हूं, एग्जाम में ध्यान से सुनिएगा, परीक्षा में कैसे प्रश्न आएगा। आपको ना एक अभिक्रिया दिया जाएगा, आपको एक अभिक्रिया दिया जाएगा, उसमें आपको कुछ वैल्यूज दिए जाएंगे और बोला जाएगा साम्य स्थिरांक निकालो। अब आपको खुद बुद्धि लगाना है कि आपको साम्य स्थिरांक के रूप में केसी निकालना है कि केपी निकालना है, और मेरे ख्याल से यह पता करना मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अगर सभी अणुओं का सांद्रता दिया रहेगा तो केसी निकलेगा और सबका जब दाब दिया रहेगा तो केपी निकलेगा। प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। <coughs> ओके, तो अब, अब हमको समझ में आया कि केसी भी साम्य स्थिरांक है और केपी भी साम्य स्थिरांक है, तो बेटा इनके बीच कुछ तो संबंध होता होगा। मैंने कहा केपी भी साम्य स्थिरांक है और केसी भी साम्य स्थिरांक है, तो इनके बीच कुछ तो संबंध होता होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि केपी और केसी के बीच में क्या संबंध होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, जरा ध्यान दीजिएगा। तो अब मैं आपको क्या बताने जा रहा हूं, तो मैं आपको बताने जा रहा हूं बेटा relation between KP and KC. मैं आपको, मैं आपको यहां पर केपी और केसी के बीच में क्या संबंध है अब मैं आपको वो बताने जा रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। केसी भी साम्य स्थिरांक है, केपी भी साम्य स्थिरांक है, तो प्रश्न ये उठता है कि इन दोनों के बीच कुछ तो संबंध होता होगा। तो अब मैं आपको केपी और केसी के बीच में क्या संबंध है वो बताने जा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। मान लो कि हमारे पास एक अभिक्रिया है, एक काल्पनिक अभिक्रिया है ए, एक मिनट, ए जो बी के साथ क्रिया करके सी और डी बना रहा है, यहां पर हम ए और बी काल्पनिक मान रख देते हैं। चलिए, अगर मैं यहां पर इस अभिक्रिया के लिए केसी का मान निकालूं तो कैसे लिखूंगा बेटा? या तो आप ब्रैकेट बनाओ या तो आप सी लिख दो, या तो आप ब्रैकेट बनाओ या तो आप सी लिख दो। तो ये देखो सी डी ए और बी, इसको मैंने ऐसे लिख दिया, करेक्ट? हाँ जी। लेकिन अगर मुझे केपी निकालना हुआ तो केपी कैसे निकालूंगा बेटा? अगर मैं इसी अभिक्रिया के लिए केपी निकालूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा? बस सी के स्थान पर पी लिखना पड़ेगा, पी लिखना पड़ेगा। तो अब बताइए यहां क्या करूं मैं? ये हो जाएगा सी डी ए बी। अच्छा, यहां तक तो हो गया, यहां तक तो इसको समीकरण एक मान लेते हैं, इसको समीकरण दो मान लेते हैं। अब सुनो ध्यान से, अब मुझे याद आया, मुझे याद आया कि आदर्श गैस समीकरण, मुझे याद आया कि आदर्श गैस समीकरण क्या होता है बेटा? PV equal to NRT, आपको याद होगा, इसके पिछले के पिछले चैप्टर में आपने यह समीकरण पढ़ा है, इसे आदर्श गैस समीकरण बोलते हैं। तो मान लो कि हम एक समीकरण को दिमाग में लाते हैं PV equal to NRT। बेटा इस समीकरण में अगर मैं V के मान को नीचे ले आऊं तो अब यह समीकरण आपको ऐसा दिखाई देगा। ये देखो, आप चाहें तो इस समीकरण को ऐसे भी लिख सकते हैं। आप सबको याद होगा, आप सबको याद होगा कि यहां पर मोल की संख्या, संख्या बटे आयतन, मोल की संख्या बटे आयतन सांद्रता होता है। तो यहां पर मैं C लिख सकता हूं, यहां पर मैं C लिख सकता हूं। तो ये देखिए, मुझे ये समीकरण पिछले के पिछले चैप्टर से याद आया कि आदर्श गैस समीकरण होता है PV equal to NRT, वहां से मैंने P को अलग कर दिया। अब जानते हो मैं क्या करने वाला हूं? अब इस P के मान को, अब मैं इस P के मान को, इस P के मान को यहां रख दूंगा समीकरण दो में। ध्यान दीजिएगा, P का मान क्या है, CRT, P का मान क्या है, CRT। तो इस P के मान को, CRT को यहां लिख दूंगा। तो जहां जहां P लिखा है, जहां जहां P लिखा है वहां वहां मैं CRT लिख सकता हूं ना। तो समीकरण दो कैसा हो जाएगा, तो अब देखना बेटा, अब आपका समीकरण दो कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। इक्वेशन टू बिकम्स, यानी कि समीकरण दो अब आपको ऐसा दिखाई देगा। ये देखो, ये देखो मैं क्या कर रहा हूं, केपी, क्या किया मैंने, जहां जहां P लिखा है वहां मैं क्या लिख सकता हूं, CRT लिख सकता हूं। तो लीजिए, मैंने जहां जहां P लिखा था वहां वहां मैंने CRT लिख दिया। जहां जहां P लिखा था वहां वहां मैंने CRT CRT लिख दिया। ये देखो, ये देखो, और जो बाकी कंपोनेंट्स हैं उनको भी लिख लेते हैं, C D A और B। ये देखो, इस समीकरण को मैंने ऐसे लिख लिया। अच्छा बेटा, अब अगर से अगर मैं यहां से आर टी को कॉमन निकाल दूं, अब अगर मैं यहां से आर टी को कॉमन निकाल दूं तो अब यह समीकरण आपको कैसा दिखाई देगा, ये देखो, <clears throat> ये देखो ऐसा क्या हो जाएगा, सी, एक मिनट, अब यह समीकरण अब आपको ऐसा दिखाई देगा, अब आपको यह समीकरण ऐसा दिखाई देगा, ये देखो सी डी ए और बी, और मैंने क्या किया, आर टी कॉमन निकाल दिया, तो क्या हो जाएगा सी प्लस डी, ये क्या हो जाएगा बेटा ए प्लस बी। अब देखो यही समीकरण इस तरह से भी लिखा जा सकता है। और आगे बढ़ता हूं, अब अगर इसमें मैं इसी समीकरण को इस तरह से भी तो लिख सकता हूं, ये देखेंगे यहां पर क्या लिखा है, C C C C R T. ये देखो मैंने क्या किया, सी डी ए बी। अब मैंने क्या किया, ऊपर भी आर टी है नीचे भी आर टी है, उसको भी अगर और कॉमन बना दूं तो ये ऐसा हो जाएगा C plus D minus A plus B. अब मेरा इक्वेशन जो है वो इस प्रकार का दिखाई देगा। पहले इसकी स्क्रीनशॉट लीजिए, स्पेस कम है, मैं अगले आ, कहना चाहिए पेज का यूज करूंगा मैं। कॉपी करो, सिंपल डेरिवेशन है बेटा, इसमें कोई मैथमेटिकल लॉजिक नहीं है, एकदम सिंपल डेरिवेशन है। स्क्रीनशॉट लीजिए, ले लिए।
ठीक, अब इसी इक्वेशन को अब मैं और आगे बढ़ाता हूं, इसी इक्वेशन को और अब बताओ बेटा, ये जो हिस्सा है ये वाला, ये बताइए, ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये वाला हिस्सा, ये किसी से मिलता जुलता है क्या? ये जो हिस्सा है ये किसी से मिलता जुलता है क्या? ये देखो, आप देख पाएंगे, आप देख पाएंगे कि ये जो हिस्सा है वो ये सेम ही तो है। ये देखो, ये जो आप देख पा रहे हैं ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा दोनों सेम है। तो क्या मैं इसके स्थान पर केसी लिख सकता हूं? अब मैं इसके स्थान पर क्या लिखूंगा? केसी लिखूंगा, केसी। तो अब ये इक्वेशन कैसा दिखाई देगा, कैसा दिखाई देगा अब ये इक्वेशन? तो ये देखिए, अब ये इक्वेशन कुछ इस प्रकार का हो जाएगा। ये देखो बेटा, केपी, मैंने यहां क्या लिख दिया? केसी। इस पूरे, इस पूरे हिस्से के स्थान पर मैंने केसी लिख दिया। इधर क्या लिखेंगे? आर टी पावर में क्या लिखा है बेटा? C plus D minus A plus B. इसी समीकरण को और सुंदर तरीके से लिखा जाए तो अब ये ऐसा लिखाएगा, अब ये ऐसा लिखाएगा। ये देखो यहां ऊपर में सी डी ए बी ये सब लिखा है ना, इसको सीधा एक काम करो, डेल्टा एन से भी इसको दर्शाते हैं, इस पूरे हिस्से को डेल्टा एन से भी दर्शाते हैं। तो ये लीजिए, ये है केपी और केसी के बीच का संबंध। अब बेटा ये जो C plus D A और प्लस बी है, इसको हम डेल्टा एन से भी दर्शाते हैं। और डेल्टा एन कैसे निकालते हैं, ये इसके पिछले वाले चैप्टर में आप सीख चुके हैं जब मैंने आपको थर्मोडायनेमिक चैप्टर पढ़ाया था। फिर भी एक बार और याद दिलाऊंगा कि डेल्टा एन कैसे निकालते हैं, प्लीज कॉपी करेंगे। यही है केपी और केसी के बीच का संबंध, यही है केपी और केसी के बीच का संबंध। अब प्रश्न कैसे आएगा सुनो, अब प्रश्न कैसे आएगा वो सुनो। प्रश्न एकदम इजी रहेगा। आपको ना, आपको एक अभिक्रिया दिया जाएगा। मैं आपको बताता हूं प्रश्न कैसे आएगा। आपको ना एक रिएक्शन दिया जाएगा, एक अभिक्रिया दिया जाएगा और बोला जाएगा उस अभिक्रिया का केपी का मान दिया है तो केसी कैलकुलेट करो, या फिर केसी का मान दिया है तो केपी कैलकुलेट करो। बस यही प्रश्न आने वाला है बेटा। इसमें न्यूमेरिकल कैसे आता है, बहुत सिंपल आएगा। अगर केसी का मान दिया रहेगा तो केपी निकालो बोलेगा, और केपी का मान दिया रहेगा तो केसी निकालो बोलेगा। बस इतना ही रहता है। बस आपको ना डेल एन निकालने आना चाहिए, तो मुझे लगता है कि आपको आता है। फिर भी एक बार मैं आपको याद दिलाता हूं बेटा कि डेल एन कैसे निकालते हैं। आप थर्मोडायनेमिक चैप्टर में ये पढ़ चुके हैं, फिर भी मैं एक तरह एक बार अपनी तरफ से बताना चाहूंगा कि आखिर डेल एन कैसे निकालते हैं, डेल एन का मान कैसे निकलता है, डेल एन का मान हम कैसे निकालते हैं।
चलिए मैं आपको डेल एन का मान निकाल के दिखाता हूं। तो बेटा याद है डेल एन कैसे निकलता है? उत्पाद के अणुओं की संख्या माइनस अभि अभि अभिकारक के अणुओं की संख्या, यानी कि प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट। जल्दी बताओ, इस तरफ कितने अणु हैं? दो। इस तरफ कितना अणु है? एक। तो वैल्यू कितना है बेटा? वन। वैल्यू कितना आया? वन, है ना, है ना, है ना। चलो डेल एन निकालते हैं। इस तरफ कितने अणु हैं? दो है जी। प्रोडक्ट में कितने अणु हैं? दो। और रिएक्टेंट में कितने अणु हैं? चार, चार। कैसे? यहां तीन है और ये एक है, कितना होगा बेटा? माइनस टू, माइनस टू। इसमें निकालें, इसमें कितना होगा? ये देखो del N number of moles of product minus number of moles of reactant. इस तरफ कितना है? दो। इधर कितना है? दो। तो वैल्यू क्या हो गया बेटा? शून्य हो गया। अच्छा, आपको पता है कि आपका जो समीकरण है, आपका जो समीकरण है वो ऐसा है, Kp equal to K C, R T के ऊपर में है डेल एन, आर टी के ऊपर में है डेल एन। तो इसका मतलब यह हुआ कि ये जो डेल एन है वो केपी के सपोर्ट में है, यानी कि डेल एन का मान ज्यादा होगा तो केपी का मान ज्यादा होगा, डेल एन का मान ज्यादा होगा तो केपी का मान ज्यादा होगा। और यहां देखो, यहां डेल एन का मान पॉजिटिव है, यहां पर डेल एन का मान पॉजिटिव है, यानी केपी का मान बड़ा आएगा किससे? केसी से। पर यहां डेल एन का मान नेगेटिव है, यानी कि छोटा है, डेल एन का मान नेगेटिव यानी कि छोटा है, तो यहां पर केपी छोटा हो जाएगा किससे? केसी से। और यहां पर देखो डेल एन का मान शून्य है, यानी कि यहां पर केपी और केसी का मान एक जैसा आएगा। यहां पर केपी और केसी का मान एक जैसा। सिंपल सा लॉजिक है बेटा कि डेल एन का मान केपी के सपोर्ट में है, यानी कि डेल एन अगर पॉजिटिव होगा तो ये बड़ा होगा, डेल एन छोटा होगा तो केपी के वैल्यू भी छोटा होगा। प्लीज स्क्रीनशॉट लेंगे इसका, फिर आपको प्रश्न भी करवाना है मुझे। ओके, तो न्यूमेरिकल एकदम इजी है बेटा, बस आपको केपी दिया रहेगा तो केसी निकालना रहेगा और केसी दिया रहेगा तो केपी निकालना रहेगा। बस एक ही बात का ध्यान दीजिएगा, बस एक ही बात का ध्यान देंगे, जब आपके सामने ये इक्वेशन आएगा KP equal to K C R T और डेल एन, तो बस इतना ध्यान दीजिएगा कि तापमान तापमान केल्विन में होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, आर का मान क्या लोगे? आर का मान zero point zero eight two one litre ATM पर केल्विन इसका वैल्यू होता है। तो ध्यान दीजिएगा, आपको अब आपको न्यूमेरिकल बनाना है तो न्यूमेरिकल बनाने के लिए कुछ बातों को ध्यान दीजिएगा। तापमान प्रश्न में दिया होगा, आप चिंता ना करें, तापमान का वैल्यू दिया होगा, प्रश्न में दिया रहता है, और आर का मान कितना होता है ये मैंने आपको बता दिया। तो ये, ये वाला मान तो आप पहले ही पढ़ चुके हो, भूल गए क्या? जब मैंने आपको गैसीय अवस्था चैप्टर पढ़ाया था, पदार्थ की अवस्थाएं और उष्मागतिकी, दोनों चैप्टर में आप आर का मान पढ़ चुके हो बेटा। तो आर का मान ये कहां से आया, हम इसके पहले चैप्टर से पढ़ चुके हैं। तो अब आपको प्रश्न जब आपके सामने आएगा, बस करना क्या है, बहुत सिंपल है। केपी दिया रहेगा तो केसी निकालो बोलेगा, और अगर केसी दिया रहेगा तो केपी निकालो बोलेगा। बस आपको ना डेल एन का मान निकालने आना चाहिए, जो मैंने आपको याद दिला दिया है। तापमान प्रश्न में दिया रहेगा और आर का मान कितना होता है ये मैंने आपको बता दिया। चलिए तो अब हम कुछ प्रश्न बना लेते हैं, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए पहले। हाँ रवि कुमार जी, टेम्परेचर गिवन होगा। पंकज पटेल गुड मॉर्निंग बेटा। चलिए तो अब आपके सामने मैं कुछ प्रश्न रखता हूं। देखो कैलकुलेशन करने में थोड़ा मेहनत तो करना पड़ेगा, कैलकुलेशन करने में थोड़ा मेहनत लगेगा, पर क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि नहीं ये भी तो इंपॉर्टेंट है। तो जैसे ये एक प्रश्न है आपके सामने, इस प्रश्न में एक अभिक्रिया दिया हुआ है, तापमान का मान भी दिया है। देखो तापमान दिया है बेटा, तापमान दिया है और केपी का मान भी दिया है, केपी का मान भी दिया है और केसी निकालो बोल रहा है। चलिए निकाल लेते हैं। तो पहले तो बताओ बेटा डेल एन का मान क्या होगा, डेल एन का मान क्या होगा इस तरफ, चलो चलो बताओ इस अभिक्रिया में डेल एन का मान क्या होगा। आपका अभिक्रिया क्या है, मैं एक बार फिर मैं लिख दूं, two S O three two S O two plus O two. चलो बताओ जल्दी से डेल एन का मान क्या होगा। उस तरफ कितने अणु हैं, तीन, इस तरफ कितने अणु हैं, दो, तो डेल एन का मान हो गया बेटा वन, डेल एन का मान हो गया वन। बस फिर क्या था, चलिए हमको क्या करना है बेटा, हाँ जी, तो KP equal to K C R T के पावर में डेल एन। तो चलिए वैल्यू पुटअप करें। वैसे क्या निकालना है आपको, केपी दिया है और केसी निकालना है, ओके। तो ये हो जाएगा 1.8 point eight into ten to the power minus three kilo pascal किलो पास्कल। आगे बढ़ते हैं, केसी आपको निकालना है। आर का मान कितना होता है? Zero point zero eight two one. तापमान कितना दिया है जी? 700 केल्विन। बस ऊपर क्या लेंगे? डेल एन का मान वन, तो डेल एन का मान वन है तो इसको लिखो तो भी ठीक, ना लिखो तो भी ठीक, बस इसको हल करना, उत्तर आपके सामने होगा। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बाद वाला प्रश्न आप मुझे बना के दिखाना बेटा। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर इसके बाद वाला प्रश्न आप मुझे बना के दिखाएंगे। एक मैंने आपको बता दिया उदाहरण, अब अगला आप मुझे बना करके बताएंगे, ठीक। तो चलिए, ये जो प्रश्न है ये आप मुझे बना के दिखाओ बेटा। ये जो प्रश्न है, अच्छा एक मिनट ना, एक मिनट लीजिए, ये प्रश्न आप मुझे बना के दिखाओ। अभिक्रिया आपके सामने है, तापमान दिया है, केपी का मान दिया है और केसी आपको निकालना है। चलिए ये आप मुझे बना के दिखाइए, ट्राई करो, चलो ट्राई कीजिए। करना क्या है मैंने आपको बता दिया है बेटा। डेल एन का मान ठीक से निकाल लेंगे। क्या सूत्र में कुछ नहीं तो कम से कम सूत्र में वैल्यू पुटअप कर दिए क्या है? बस मुझे इतना बता देना, आप लोग ऐसे ही किए हो क्या? क्या आप लोगों ने ऐसा किया है? Zero point one five seven K C निकालना है, है ना। फिर उसके बाद क्या किए होगे बेटा? बस इतना बता दो, यही कर रहे हो क्या? अगर ये कर रहे हो तो फिर बाद में कैलकुलेशन कर लेना। मैं ये मान के चल रहा हूं कि आप लोग बाद में इसको हल कर लेंगे। यही किया हो क्या? कंफर्म करो प्लीज, यही किया हो क्या बेटा? ठीक, हाँ पुष्पांजलि जी चलेगा, आपका जो आंसर वो भी सही है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो एक प्रश्न और मुझे बना के दिखाओ, एक प्रश्न मुझे और बना के दिखाओ। ये लो, इस बार इस बार केसी का मान दिया है और आपको केपी का मान निकालना है।
चलो ट्राई करो, मैं भी अपनी तरफ से ट्राई करूंगा। पहले सूत्र में पहले तो वैल्यू पुटअप करो बेटा, सूत्र में सही सही वैल्यू पुटअप करना भी बहुत महत्वपूर्ण होता है। प्रश्न समझ में आ रहा है कि नहीं, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। बाकी गुणा भाग तो आप कर ही लोगे, वो तो मैं यहाँ सिखा नहीं सकता बेटा कि गुणा कैसे करते हैं, भाग कैसे देते हैं, वो तो आपका हिस्सा है। प्रश्न कैसे बनता है वहां तक मैं आपका साथ दे सकता हूं। तो चलिए मुझे बताइए क्या आप ऐसा कुछ कर रहे हैं? एक बार कंफर्म कर लेते हैं कि आप ऐसा कुछ कर रहे हैं। अगर आपने भी ऐसे ही कुछ किया है तो फिर ठीक ही है। 49, आर का वैल्यू 0.0821, तापमान दिया है 127 डिग्री। ध्यान दीजिएगा 127 डिग्री पर उसको आप 273 से 273 से पता है ना बेटा 273 प्लस करेंगे ताकि केल्विन में आ सके। मैं पहले ही बोल चुका हूं कि तापमान का वैल्यू केल्विन में होना चाहिए, तो उसको केल्विन में चेंज कर लेंगे। और डेल एन का मान कितना आया भाई? ओ डेल एन का मान कितना आ रहा है मुझे बताएंगे? 1.61। इसके पहले वाला में क्या उत्तर था बेटा? 6.38। ओके, 1.61 केपी कैलकुलेट करना है। इस अभिक्रिया में कुछ त्रुटि है लग रहा है, त्रुटि या तो अभिक्रिया में त्रुटि है या तो आंसर में त्रुटि है, ऐसा इसलिए बोल रहा हूं मैं, आप खुद दिमाग लगाओ। यहां तो डेल एन का मान शून्य आ रहा है, यहां डेल एन का मान जो है वो शून्य आ रहा है, और अगर ये शून्य हो जाएगा तो ये पूरा हिस्सा शून्य हो जाएगा बेटा, ये पूरा हिस्सा शून्य हो जाएगा। तो मुझे लग रहा है इस अभिक्रिया में कुछ त्रुटि है, इसको एक बार मैं बाद में रिकवर कर लेंगे इसको बेटा, इसको छोड़ देते हैं अभी, मैं देख नहीं पाया, लड़का जो टाइपिंग करता है उसने कुछ गड़बड़ी किया लग रहा है, क्योंकि डेल एन का मान शून्य आ रहा है तो पूरा हिस्सा शून्य हो जाएगा, पर आंसर 1.61 दिया है, मतलब कि यहां पर इस अभिक्रिया में या तो सामने कुछ कोफिशिएंट रहा होगा जो नहीं दिया है। तो एक काम करते हैं, ठीक है, इसको बाद में देख लेंगे। आपके लिए एक प्रश्न है जो घर में आपको बनाना है बेटा, ये प्रश्न, ये दोनों आपके पुस्तक का प्रश्न है, ये आप ना घर में बनाइएगा। ये ये प्रश्न आपको घर में बनाना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, थोड़ा सा इसको छोटा कर दो, दिख नहीं रहा है, हाँ इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको घर में बना लीजिएगा आप लोग, स्क्रीनशॉट लीजिए, इसको घर में बना लेंगे, ठीक है।